Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही आसान और ज़बरदस्त नुस्खा लेकर आई हूँ, जिसे आप आसानी से पुराना से पुराना जोड़ों के दर्द को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप काफ़ी दिनों से पुराना से पुराना जोड़ों के दर्द की समस्या से परेशान है, हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती है, उठने और बैठने में काफ़ी परेशानी होती है, जोड़ों को दर्द हमेशा आपको सताता है, चलने फिरने में काफ़ी परेशानी होती है, उठने बैठने में काफ़ी परेशानी होती है, थकान होती है, अनिद्रा आती है और आपको नींद ना आने की समस्या है, रात में आपको घबराहट होती है और चिड़चिड़ाहट है, आपको सही से नींद नहीं आती है, कमजोरी होती है, खून की कमी है, थकान है आपको, तो इस समस्याओं का समाधान इससे आसानी से मिल सकता है। ये जो अनाज है इसको आप शायद जानते होंगे, इसका नाम है बाजरा। जो पुराने ज़माने में इसे बहुत यूज किया जाता था, खाने में इसका बहुत ज़्यादा ही प्रयोग किया जाता। आजकल नए ज़माने में हमें इसे खाना छोड़ दिए है और कई बीमारियों को हम न्योता दे चुके हैं। पुराना से पुराना जोड़ों के दर्द की समस्याओं को जड़ से ख़त्म करता है। साथ ही साथ यदि आपको calcium ki Kami बहुत ज़्यादा हो गई है, टांगों में, पीठ में, रीढ़ में दर्द रहता है, उठने बैठने में काफ़ी परेशानी होती है, साथ ही साथ यदि आपको किसी भी तरीके से दांत की समस्या हो गई है, दांत में दर्द हो या मसूड़ों में सूजन हो गया है, दांत की जितनी भी समस्या है उसे भी जड़ से ख़त्म करता है यह अनाज। और यदि आपको calcium ki Kami हो गई है शरीर में, तो भरपूर मात्रा में इसमें calcium पाया जाता है, जो हमारे सेहत को calcium देता है और calcium ki Kami को जड़ से हमारे शरीर से ख़त्म करता है। इसका सेवन करने से इतना इफेक्टिव और इतना असरदार है यह अनाज। इसे यदि हम सेवन करेंगे, सप्ताह में ज़्यादा नहीं कर पाएंगे आप, तो दो से तीन दिन इसे ज़रूर करें। इसका काफ़ी सारे फायदे हैं और इससे बहुत जल्दी से आसानी से जोड़ों के दर्द से समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। नमस्कार दोस्तों, बाजरा में हाई क्वालिटी का प्रोटीन होता है, बाजरे में calcium और फाइबर होता है। जी हाँ दोस्तों, बाजरा में काफ़ी मात्रा में, काफ़ी अधिक मात्रा में calcium पाया जाता है, जो हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और साथ ही साथ जो हमारा जोड़ों का दर्द है और calcium ki Kami जो हो गई है, टांगों में दर्द रहता है, उसे जड़ से ख़त्म करने में काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही साथ इसमें फाइबर भी पाया जाता है। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं उनके लिए बाजरे का सेवन करना बहुत ही अच्छा होगा। बाजरा में एमिनो एसिड होता है जो हमारे शरीर को ताकत देता है, खून की कमी को जड़ से ख़त्म करता है और इसमें ताकत का खजाना है, हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। खून की कमी को जड़ से ख़त्म करता है, हमारे सेहत को मजबूत बनाता है। और जो आपको कब्ज की समस्या है, गैस की समस्या है, पाचन शक्ति कमज़ोर है, तो उसे भी जड़ से ख़त्म करता है यह बाजरा। बहुत ही इफ़ेक्टिव और आसान है, आसानी से मार्केट में बाजरा मिल जाता है और इसका आप सेवन कर सकते हैं। चाहे तो आप इसका चपाती बनाकर सेवन कर सकते हैं रोटी के रूप में, या आप इससे खीर बना सकते हैं, या आप इसका चावल यानी कि इसका भात की तरह भी यानी कि पका कर भी खा सकते हैं। किसी भी ना किसी रूप में बाजरे का सेवन करना काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि इसमें काफ़ी हाई क्वालिटी का प्रोटीन होता है, साथ ही साथ इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है और फाइबर भी पाया जाता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, खून की कमी को जड़ से ख़त्म करता है बाजरा। इतना असरदार और इतना अच्छा होता है सेहत के लिए यह अनाज कि कोलेस्ट्रॉल को जड़ से ख़त्म करता है, calciumkiKami को दूर करता है। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। ताकत का खजाना है बाजरा अनाज, जो इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में इससे ताकत मिलता है इसका सेवन करने से। तो हमें किसी न किसी रूप में बाजरे का सेवन ज़रूर करना चाहिए। calciumkiKami को जड़ से यह ख़त्म करता है। यदि आपको सुस्ती हो गई है, ताकत नहीं जैसी लगता है शरीर में आ रहा है, तो आप बाजरे का सेवन सप्ताह में दो से तीन दिन ज़रूर करें। चाहे तो आप इसका रोटी बनाकर खा लें, या आप जब भी गेहूं का रोटी बनाते हैं तो उसमें थोड़ी सी बाजरे का आटा आप मिला दें और वैसे ही रोटी बनाकर खा लें। यदि आप सिर्फ बाजरा नहीं खाना चाहते हैं तो जब भी आप चपाती रोटी बनाते हो यानी कि गेहूं का, तो उसमें आप थोड़ी सी मिला दें ताकि उससे आपको खाने में भी अच्छा लगे और इससे आपका अच्छा फ़ायदा भी मिल सके। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को हिट करें। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को मिल सके। मिलती हूँ नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके। नमस्कार।